हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Shradha Home Life में। आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसा breakfast जो कम से कम 10 मिनट के अंदर बन करके तैयार हो जाता है। ये breakfast खाने में तो testy लगेगा ही, साथ साथ ये बहुत ही ज़्यादा healthy भी है। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो इस recipe को बनाने के लिए हमें लगेगा सबसे पहले एक कटोरी बेसन। ये भर कर एक कटोरी बेसन नहीं है, आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से भी बेसन ले सकते हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के लगभग सूजी, और वो चम्मच हम यूज कर रहे हैं जिससे हम लोग रेगुलर घर में खाना खाते हैं। तो इसमें दो चम्मच सूजी डालने के बाद इसमें अब हम डालेंगे दो चम्मच दही, और अब इसमें हम डालेंगे एक बड़े साइज का कद्दूकस किया हुआ आलू, जिसे हमने धो करके रखा हुआ है और इसे अच्छे से निचोड़ लिया है ताकि इसमें पानी बिल्कुल ना हो, तो इसे भी इसमें डाल देंगे। और अब इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज का प्याज, जिसे बारीक काट लेना है और बारीक काट कर ही इसमें डालना है। तो चलिए इसे भी इसमें हम डाल देते हैं। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। यहाँ पर एक चम्मच नमक हम ले रहे हैं। तीखे के लिए दो से तीन हरी वाली मिर्च को बारीक काट कर इसमें हम डालेंगे। उसके बाद थोड़ा ये recipe चटपटा बने तो दो चुटकी के बराबर इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स, एक चुटकी के लगभग हम डालेंगे हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून डालेंगे हम भुना हुआ जीरा पाउडर और हाफ टी स्पून इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर और थोड़े से कढ़ी के पत्ते। इसमें खूब बढ़िया टेस्ट आए, अच्छा लगे खाने में, testy ये recipe लगे, तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच के लगभग अदरक लहसुन का पेस्ट। और इन सबको मिक्स करने के लिए इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो मसाले हैं, नमक है, अच्छे से इनमें मिक्स हो जाए। तो इसे मिक्स करने के लिए क्या करेंगे हम कि थोड़े-थोड़े पानी का यूज करेंगे। थोड़ा सा पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर थोड़ा पानी डालेंगे ताकि इसमें लम्स और गुठलियाँ एकदम ना पड़े। तो चलिए इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं थोड़ी-थोड़े पानी डाल करके हम। और इसका एकदम गाढ़ा सा बैटर बना लेना है, बिल्कुल इस तरीके से, ताकि जो हम डोसा बनाएं खूब बढ़िया बन करके तैयार हो। तो ये देखिए ये बैटर तैयार है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले नमक खूब बढ़िया से इनमें मिल जाए। तो इसे मिक्स करने के बाद इसे आप चाहें, आपके पास समय है तो पाँच से दस मिनट रेस्ट पर रख सकते हैं। अगर समय नहीं है तो एक दो मिनट काफ़ी है। तो चलिए इसे ढक करके रख देते हैं कुछ देर के लिए। और अब हम बना लेते हैं चटनी। तो चटनी बनाने के लिए हम सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा। और जब जीरा अच्छी तरह से चटकने लगे तब इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो चलिए हरी मिर्च को इसमें हम डाल देते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे एक सूखी वाली मिर्च तीखा के लिए, ताकि चटनी जो है बहुत बढ़िया स्पाइसी बन करके तैयार हो।
और अब इसमें हम डालेंगे कुछ कढ़ी के पत्ते और उसके बाद डालेंगे इसमें हम डेसिकेटेड कोकोनट। अगर आपके पास गड़ी का बुरादा ना हो तो आप चाहें तो सूखे वाले नारियल को भी इसमें डाल सकते हैं बारीक कट करके, या फिर जो कच्चा नारियल होता है उसे भी डाल करके अच्छे से थोड़ा भून लेते हैं। तो यहाँ गैस का फ्लेम एकदम हम लो रखेंगे ताकि जो ये नारियल का बुरादा है जले नहीं। और अब इसमें हम डालेंगे लहसुन, तीन से चार लहसुन की कलियाँ। और इसे हम एकदम से पकाएँगे नहीं क्योंकि लहसुन पकने के बाद थोड़ा मीठा हो जाता है तो इसे हम कच्चापन रखेंगे ताकि इसमें टेंगी सा फ्लेवर एकदम आए। और अब इसमें हम डालेंगे दो बारीक कटा हुआ टमाटर। अब इन सबको थोड़ा अच्छे से भून लेंगे और इसमें अब हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, ताकि जो टमाटर है थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए इसमें अब हम नमक भी डाल लेते हैं। यहाँ पर नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो इन सबको अच्छे से चला करके मिक्स कर लेंगे और यहाँ गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। तो ये बिल्कुल बढ़िया से पक चुका है। तो चलिए अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा, तभी इसकी चटनी हम बनाएँगे। और आप देख लीजिए कितना बढ़िया लग रहा है ये देखने में। तो चलिए इसे अब हम ठंडा कर लेते हैं। ठंडा करने के बाद इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। तो ये देखिए इसे हम दूसरे कटोरी में निकाल लिए हैं और अब हम इसकी चटनी बनाएँगे। तो इसके लिए हम ले लिए हैं मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में इन सबको अब हम डाल देंगे। और सारी चीज़ें इसमें पड़ चुकी है, मिर्च, लहसुन और नमक भी। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि चटनी जो है खूब बढ़िया से पीस सके। इस चटनी को पीसने के लिए हम ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करेंगे, बस एक से दो चम्मच ही इसमें हम पानी डालेंगे और इस चटनी को पीस लेंगे। तो ये देखिए चटनी यहाँ पीस चुकी है, एकदम फाइन सा पेस्ट बना लेना है और ये चटनी बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे दूसरे बर्तन में हम पलट लेते हैं। और ये चटनी ना एकदम मोमोज वाली चटनी की तरह लगती है खाने में और इसमें डेसिकेटेड कोकोनट डला हुआ है तो इसका टेस्ट एकदम ज़बरदस्त आता है। तो ये देखिए चटनी देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। तो इसमें हम तड़का नहीं लगाएँगे, अगर आप चाहें तो तड़का भी लगा सकते हैं। तो चलिए ये जो बैटर हम तैयार करके रखे थे ये खूब बढ़िया हो चुका है। तो अब इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इसमें जो मैदा और सूजी है अच्छे से फूल चुका है तो उसे एक बार इस तरीके से मिक्स ज़रूर कर लीजिएगा। और इसे बनाने के लिए हम नॉर्मल तवे का यूज़ कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो नॉन स्टिक तवे का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें डालेंगे एकदम हल्का रिफाइन, इसमें लगा देंगे। और यहाँ गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। और तवा जब गर्म हो जाए तब इस पर हम डाल देंगे इस बैटर को। थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे दो चम्मच के लगभग और धीरे धीरे इसे अच्छे से फैला लेंगे एक रोटी के शेप में और इसे कुछ देर के लिए ढककर पकाएँगे। ज़्यादा नहीं, बस आधे मिनट में ही ये पक कर के तैयार हो जाता है। तो ये देखिए कितना बढ़िया ये पक चुका है। तो अब इसे हम पलट लेंगे।
तो ये खूब बढ़िया से इसमें बन जाता है आसानी से। तो ये देखिए, इसे हम पलट लिए हैं। इसे हम पलटने के बाद भी थोड़ी देर ढककर पकाएँगे ताकि जो बेसन और सूजी है खूब बढ़िया से इसमें पक जाए। तो इसे आधे मिनट के लगभग फिर हमें ढक करके पकाना है। तो ये देखिए, ये पक चुका है। तो अब इसे हम हटा करके भी आपको दिखा रहे हैं और इसे दोनों साइड से उलट पुलट कर अच्छे से हमें सेक लेना है। और यहाँ पर जो तेल है बहुत ही कम लगता है और कम तेल में ये नाश्ता बन करके तैयार हो जाता है। अगर ये रेसिपी और वीडियो आपको अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मुझे भी अच्छा लगे। रेसिपी और वीडियो बनाने में मुझे भी मन लगे, मोटिवेशन मिलता है इससे। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये जो डोसा है, सारे डोसे को हम इसी तरीके से आधे आधे मिनट तक ढक करके पका लेंगे और इसे उलट पुलट कर अच्छी तरह से सेक लेंगे। तो ये देखिए, ये दूसरा डोसा भी हम बना ले रहे हैं और इसे भी कुछ देर के लिए हम ढक देंगे और इसे पकने देंगे। आधे मिनट के बाद इसे हम क्या करेंगे कि पलट देंगे और यहाँ गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, हाई नहीं रखना है, नहीं तो ये डोसा जल जाएगा। और इसे उलट पुलट कर अच्छी तरह से सेक लेंगे। और ये देखिए, सारे डोसे को हम इसी तरह से बना लेंगे। तो ये देखिए, सारा डोसा बन चुका है और ये देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। तो लीजिए, बन करके तैयार है। कम इंग्रेडिएंट्स में, कम तेल मसालों में एकदम झटपट बन करके तैयार हो जाने वाला ब्रेकफास्ट, जो कि बहुत ही जल्दी बन जाता है। सुबह की भाग दौड़ में इसे बनाना बहुत आसान है और ये एक ऐसा ब्रेकफास्ट है जो बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। testy होने के साथ साथ healthy भी है और ये चटनी जो है बहुत ही testy लगता है इसके साथ। तो इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको ये recipe और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। recipe और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मुझे भी अच्छा लगे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, राधे राधे।